हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। Rajasthan Patwar भर्ती से जुड़ी हुई एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। कल शाम को बोर्ड के द्वारा ऑफिशियल आंसर की जारी कर दी है। अगर आपको भी परेशानी हो रही है कि किस प्रकार से जो आंसर की जारी की है बोर्ड ने और आपका जो क्वेश्चन पेपर था, जिस जिस शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ था, उसमें किस प्रकार से क्वेश्चंस का आंसर की के साथ जो ऑफिशियल जारी की गई है वेबसाइट पर मिलान करना है, मिलान करने में दिक्कत हो रही है, तो आप हमारे चैनल पर एक वीडियो हमने कल शाम को डाल दिया था कि आपको किस प्रकार से आपके आंसर्स चेक करने हैं, तो वो वीडियो आप ज़रूर जाकर देखिएगा, उससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आपको आपके ऑफिशियल आंसर की और आपका जो पास जो क्वेश्चन पेपर है उसको किस प्रकार से चेक करना है। अब देखिए, जैसे ही ऑफिशियल आंसर की जारी हुई है, सभी को पता है उस ऑफिशियल आंसर की में बहुत सारी गलतियां हैं, तो जाहिर सी बात है कि बोर्ड के द्वारा दो दिन, दिन का समय दिया गया है, 24 से लेके 26 तक दो दिन का समय दिया गया है, 100 रुपये का शुल्क मांगा गया है और आप अपनी आपत्तियां दर्ज करा सकते हैं। नो डाउट बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जिसमें विद्यार्थियों द्वारा आपत्ति लगाई जाएगी और फिर जो एक ऑफिशियल आंसर की, फाइनल आंसर की जो रिजल्ट के साथ ही शायद जारी होगी, उसमें आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो डिलीट कर डिलीट कर दिए जाएंगे बोर्ड के द्वारा। तो अब देखिए, विद्यार्थियों के मन में सवाल आ रहा है कि आखिर किस प्रकार से अगर कोई सवाल डिलीट होता है तो उसका हमें किस प्रकार से फ़ायदा होता है या नुकसान होता है, साथ ही अगर किस शिफ्ट को फ़ायदा हो सकता है, जिस शिफ्ट में ज़्यादा क्वेश्चन डिलीट होंगे उनको ज़्यादा फ़ायदा होगा या फिर जिस शिफ्ट में कम डिलीट क्वेश्चन होंगे उनको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इन सभी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में अब हम चर्चा करते हैं कि आखिर किस प्रकार से जो इफेक्ट होता है, जो मार्क्स के ऊपर इफेक्ट आता है जब कोई भी सवाल डिलीट होता है। हमारे राजस्थान में यही सिस्टम है, आरपीएससी के द्वारा भी और rsmssb बोर्ड द्वारा भी यही प्रक्रिया अपनाई जाती है, जिस प्रकार से इसको इक्वलाइजेशन प्रक्रिया कहा जाता है, यानी कि अगर कोई क्वेश्चन डिलीट होता है तो किस प्रकार से मार्किंग सिस्टम में चेंज आता है। तो देखिए, मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूं कि पटवार एग्जाम में आपके टोटल जो क्वेश्चंस थे वो क्वेश्चन थे डेढ़ सौ नंबर के, डेढ़ सौ क्वेश्चंस थे और उन हर एक क्वेश्चन को दो मार्क्स थे और इस प्रकार से आपके टोटल मार्क्स जो है वो तीन सौ हो गए थे। तो हर एक क्वेश्चन को दो मार्क्स मिल रहे थे, क्योंकि आपको पता होगा टोटल तीन सौ मार्क्स का पेपर था और डेढ़ सौ क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछे गए थे। अब मान लेते हैं आपने जिस भी शिफ्ट में एग्जाम दिया है, फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ कि किसी भी शिफ्ट में, यानी कि फर्स्ट डे के फर्स्ट शिफ्ट में दो क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपत्तिजनक है और उसके ऊपर बहुत सारे विद्यार्थियों ने आपत्ति लगाई और उस दो क्वेश्चंस को बोर्ड के द्वारा जो एक आंसर की जारी की गई उसमें दो क्वेश्चंस को डिलीट कर दिया गया। तो अब देखिएगा किस प्रकार से इफेक्ट पड़ता है मार्क्स के ऊपर। अभी क्योंकि दो क्वेश्चंस डिलीट हो चुके हैं तो अभी जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो आपके हो जाएंगे एक सौ अड़तालीस।
लेकिन जो मार्क्स है उसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा। मार्क्स वैसे के वैसे टोटल मार्क्स जो है वो 300 के 300 ही रहने वाले हैं। यानी कि पहले जहां पर 300 जो नंबर है वो 150 क्वेश्चंस में बांटे जाते थे, अभी यही 300 नंबर 148 क्वेश्चंस में बांटे जाएंगे। तो इस प्रकार से एक क्वेश्चन की जो वैल्यू बनेगी वो होगा 2.02। आप खुद कैलकुलेट करके देख सकते हैं। 148 को जब हम 300 को जब हम एक 148 में बांटेंगे तो हर क्वेश्चन पे 2.02 का एक क्वेश्चन बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं जहां पर पहले एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होता था, अभी दो क्वेश्चन डिलीट हो जाने की वजह से एक क्वेश्चन 2.02 का बन चुका है। तो अब इस अब इसका क्या मतलब हुआ, ये किस प्रकार से इफेक्ट करेगा? देखिए, अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपके शिफ्ट में दो क्वेश्चन डिलीट हुए तो बोर्ड के द्वारा हमें चार नंबर बोनस में दिए जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जी हाँ, ऐसा नहीं होता है कि जितने ज़्यादा शिफ्ट में क्वेश्चन डिलीट होते हैं उसके इक्वल मार्क्स आपको बोनस में नहीं दिए जाते हैं, वो उस शिफ्ट में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं ये मैंने जस्ट अभी पहले आपको बताया कि दो क्वेश्चन डिलीट होने की वजह से मार्क्स के ऊपर क्या इफेक्ट आता है। तो इसका साफ साफ मतलब यही है कि आपको डायरेक्टली किसी भी प्रकार का बोनस नहीं मिलता है, लेकिन जिसके ज़्यादा जितने क्वेश्चन सही होते हैं उसको उतने ही ज़्यादा मार्क्स दिए जाते हैं, उसको उतना ही फ़ायदा होता है। इसका मतलब साफ है कि अगर आपके जो पेपर हुआ था उसमें अगर आपने नेगेटिव मार्किंग बहुत ही कम की है, इसका मतलब है कि आपकी अगर एक्यूरेसी अच्छी है तो आपको उसका फ़ायदा होगा, और अगर आपकी एक्यूरेसी कम है तो आपको थोड़ा फ़ायदा नहीं होने वाला है, थोड़ा सा ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, जितना होना चाहिए था उतना आपको फ़ायदा नहीं होगा। बेशक उनको ज़्यादा फ़ायदा होगा जिन्होंने पेपर को एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट किया है। तो ये इफेक्ट पड़ता है आपका जो क्वेश्चंस डिलीट किए जाते हैं बोर्ड के द्वारा, इस प्रकार से इफेक्ट पड़ता है। डायरेक्टली आपको किसी भी प्रकार का कोई भी बोनस अंक नहीं दिया जाता है। तो I hope आपको जो डिलीट क्वेश्चंस होते हैं और उसके जो बोनस मार्क्स दिए जाते हैं उसके रिगार्डिंग जो डाउट होगा वो क्लियर हो चुका होगा। फिर भी अगर कोई डाउट बच जाता है तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। और हाँ, आंसर की आने के बाद आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं ये भी कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। तो ये थी एक अपडेट और इन्फॉर्मेशन। इसी तरह के अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। Thank you so much.